लगातार जारी है IndiaTV सीएनएक्स का ये सर्वे, जिसमें हम अभी तक 403 लोकसभा सीटों की चर्चा कर चुके हैं, जिसमें 203 एनडीए, 144 इंडिया और अदर्स के खाते में छप्पन सीटें जा सकती हैं अगर आज चुनाव होते हैं तो। अब आइए बात करेंगे हिमाचल प्रदेश की, जिसमें कुल चार लोकसभा सीटें हैं। यहां के वोट शेयर के बारे में सबसे पहले आपको बताएंगे। IndiaTV सीएनएक्स का सर्वे वोट शेयर के बारे में ये बताता है कि तिरपन फीसदी BJP के वोट शेयर रह सकते हैं, कांग्रेस सैंतीस और अन्य के खाते में दस रह सकते हैं। और अगर आप सीटों के बंटवारे की बात करेंगे तो वो भी हम आपको बताएंगे, लेकिन फिलहाल BJP के खाते में पचास फीसदी वोट शेयर रह सकते हैं। ये haryana का वोट शेयर हम आपके सामने रख रहे थे। हिमाचल की बात करेंगे तो हिमाचल में फिलहाल सीटों का बंटवारा ऐसे होगा कि तीन सीटें यहां पर BJP के खाते में जा सकती हैं, एक सीट का नुकसान, एक सीट यहां कांग्रेस के खाते में जा सकती है, यानी एक सीट का यहां पर फायदा हो रहा है कांग्रेस को, और अन्य के खाते में जीरो सीटें जा सकती हैं, यानी एक भी सीट नहीं जाएगी। अब हिमाचल प्रदेश का जो वोट शेयर है वो आपके सामने हम रख रहे हैं। तिरपन फीसदी BJP का वोट शेयर रह सकता है, सबसे बड़ी पार्टी बनेगी वोट शेयर के लिहाज से। कांग्रेस की बात करें तो सैंतीस फीसदी रह सकता है और अन्य के खाते में दस फीसदी वोट शेयर जा सकता है। हिमाचल प्रदेश की अगर बात करें तो हिमाचल प्रदेश के आंकड़े फिलहाल ये बता रहे हैं कि तिरपन फीसदी BJP का वोट शेयर रह सकता है, सैंतीस फीसदी कांग्रेस का, और अन्य के खाते में दस सीटें जा सकती हैं। वोटों में जब सीटों का बंटवारा होगा तो वो ऐसे हो सकता है कि चार में से तीन सीटें BJP के खाते में जा सकती है और एक सीट कांग्रेस के खाते में जा सकती है। संजय जी, ये हिमाचल प्रदेश के जो आंकड़े सामने आए, क्या आंकलन आपका इसको देखकर?
देखिए, सीधी सी बात है, कई तमाम राज्यों के आंकड़े आपने दिखाए और अभी हिमाचल के आंकड़े दिखा रहे हैं। ये सब ऐसे राज्य हैं जहां बाइपोलर कंटेस्ट है, सीधा सीधा मुकाबला है कांग्रेस और BJP में। इन तमाम राज्यों में ऐसा देखने को मिल रहा है, जो सर्वे के ताज़ा अनुमान है, इन सारे राज्यों में कम से कम BJP का वोट 50% से ऊपर जाता हुआ दिखता है और कांग्रेस का वोट कहीं ना कहीं 35, 36, 38 के परसेंट के आसपास है। और ऐसी स्थिति में BJP को जिस तरह का जिस तरह की बढ़त 2019 में थी इन राज्यों में, कमोबेश वैसी ही स्थिति दिखाई पड़ती है। कुछ राज्यों में दो चार एक दो सीटें का ऊपर नीचे अलग अलग पार्टियों के लिए हेर फेर होता हुआ दिखाई पड़ता है, लेकिन कमोबेश बाइपोलर कंटेस्ट में BJP अपनी कांग्रेस पर जबरदस्त बढ़त बनाई हुई दिखाई पड़ती है।
रोहन जी, हिमाचल प्रदेश को लेकर कांग्रेस कॉन्फिडेंस में रहती है। जैसे ही विधानसभा चुनाव जीता वैसे ही लोकसभा चुनाव को लेकर बड़े बड़े दावे कांग्रेस की तरफ से किए गए, लेकिन वो दावे फिलहाल इन आंकड़ों में रिफ्लेक्ट नहीं कर रहे हैं, क्या वजह?
नहीं, मुझे लगता है कि कांग्रेस के लिए जो हिमाचल है वो एक बड़े लंबे समय से समर कैपिटल या समर होम ही रहा है, जो अंग्रेज छोड़ गए वहाँ पे बना के। आप देखिए, प्रियंका गांधी वाड्रा ने या राहुल गांधी ने या वाड्रा साहब ने, दोनों ने, तीनों ने मिलके अपना एक समर कैपिटल शिमला में अपना मकान भी बनाया, वो बंगलो बनता जा रहा है। जब वीरभद्र सिंह की सरकार थी, अब से तब से लेके अभी तक आप देखिए सिर्फ वहाँ पे बंगले ही खड़े हुए हैं। तो जो फोकस है, कभी भी हिमाचल इलेक्शंस भले ही जीत गई हो, लेकिन वहाँ पे मुद्दा कांग्रेस और भाजपा को लेके नहीं था जितना कि पेंशन को लेके था कि पेंशन, पुरानी पेंशन योजना को वापस लाया जाएगा और उसकी इम्प्लीमेंटेशन कितनी इंपॉर्टेंट थी, इसलिए वहाँ पे जयराम ठाकुर की सरकार दोबारा नहीं बना पाए। तो जहाँ तक लोकसभा का मुकाबला है, मुझे नहीं लगता कि भाजपा को कोई मुश्किल होनी चाहिए। अनुराग ठाकुर हमीरपुर से आते हैं, बड़े एक मजबूत दावेदार हैं और आईएनबी के मंत्री रहे हैं, तो बड़ा वहाँ पे सॉलिड काम भी किया। धर्मशाला को स्टेडियम बनाने वाले क्रिकेट का, जहाँ पे वर्ल्ड कप भी कई मैचेस हैं, वही वो वहाँ पे लेके आए। तो बड़ी सारी सेंट्रल योजनाएं जो थी, अभी भी आप देखिए पीछे जब काफ़ी वहाँ पे ट्रेमर्स आए और नेचुरल जब घर बर्बाद हुए तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने जाके आ, सारे सेंट्रल लीडर्स ने काफ़ी वहाँ पे काम किया। तो लोकसभा के हिसाब से मुझे नहीं लगता कि भाजपा को कोई दिक्कत होनी चाहिए। बट अगर आ, मैं बात करूँ स्टेट असेंबली की, तो अभी भी वहाँ पे कांग्रेस की जो लीडरशिप है वो स्ट्रांग है और आ, उनके पास में ज़्यादा लीडर्स हैं स्टेट लेवल पे, बट नेशनल लेवल को लेके कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए BJP को।
भावेश जी, क्या मुद्दे आपने जमीन पर पाए जब हिमाचल प्रदेश में ये सर्वे आप लोगों ने किया?
देखिए, एक तो हिमाचल को समझने के लिए आप वहाँ की जातीय स्थिति को समझिए। वहाँ पे ब्राह्मण और ठाकुर मिलाकर पचपन परसेंट छप्पन परसेंट के आसपास हो जाती है। तो जब जब लोकसभा इलेक्शन आते हैं, इन दोनों कास्ट में जो है इन ब्लॉक BJP को वोट करती आई है। विधानसभा में उसका आंकड़ा बहुत कम हो जाता है और एक तरह का इशू बेस्ड इलेक्शन हो जाता है, जिसका खामियाजा BJP को अभी विधानसभा में भुगतना पड़ा। लेकिन लोकसभा में वो फैक्टर काम नहीं करता, वो दोनों कम्युनिटी जो है इन ब्लॉक BJP को वोट करते हैं। इसी की वजह से आप देखेंगे BJP का जो वोट है फिफ्टी प्लस है। दूसरी बात यह है कि देखिए अभी जो जो पहाड़ी जो क्षेत्र होता है वो एक तरह से, मैं यदि ज़्यादा ना कह रहा हूँ, बहुत ही ज़्यादा एक तरह का देश भावना के कूट कूट के भरी रहती है। वहाँ पे आप देखें बहुत सारे आने वाले लोग जो होते हैं वो सैनिक में भर्ती होते हैं। तो वो जब भी लोकसभा इलेक्शन आती है उसमें आप देखेंगे BJP को वहाँ पे लगभग हमेशा फ़ायदा होता होता रहा है। आप 2014 का भी देख लीजिए, वहाँ पे कांग्रेस की जरूर सरकार थी लेकिन BJP वहाँ पे चारों सीट जीत गई थी। 2019 में भी आप देखिए BJP वहाँ पे चारों सीट जीत गई थी। एक सीट का भी नुकसान जरूर दिखा, लेकिन वहाँ भी मार्जिन अभी बहुत टाइट कॉन्टेस्ट है। शायद BJP वो भी सीटें निकाले आने वाले दिनों में। यदि माहौल ज़्यादा चेंज हो तो हो सकता है BJP चारों का चारों फिर से जीत जाए, हो सकता है यदि बहुत ज़्यादा बड़ी डेवलपमेंट कुछ आ, आ, नहीं हो, हो सकता है रिवर्स भी हो जाए।
यानी आप कह रहे हैं कि चार चार में से चार का आंकड़ा हो सकता है।
<laughs> इलेक्शन का तो कुछ कह नहीं सकते, रिवर्स कुछ बहुत अलग चीज़ आ जाए जो कुछ कह नहीं सकते, तो रिवर्स पोलराइजेशन हालांकि संभावना नहीं है, लेकिन BJP हो सकता है कि चारों सीट निकाल ले जाए यहाँ पे।
हर्षवर्धन जी, आपकी नजर में क्या आधार हो सकता है इसका कि BJP भी इतनी कॉन्फिडेंस है, हाल ही में विधानसभा चुनाव हुए तो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पाई भारतीय जनता पार्टी?
देखिए प्राची, हिमाचल में भारतीय जनता पार्टी शून्य दशमलव नौ प्रतिशत मतों से हारी है।
और वो हारी है। वहां पर जगत प्रकाश नड्डा जी भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, वहीं से आते हैं। अनुराग ठाकुर ताकतवर मंत्री हैं, सूचना प्रसारण मंत्री हैं, वहीं से आते हैं, उसके बावजूद हार गई। जब विधानसभा पर चुनाव के सर्वे और सब चीज़ें आ रही थी तो उस वक्त भी मैंने कहा था, आज फिर से दोहरा रहा हूं, भाजपा हारेगी तो भाजपा हराएगी। भावेश जी कह रहे हैं कोई बड़ा डेवलपमेंट ना हो जाए, वो बड़ा डेवलपमेंट होना चाहिए कि नड्डा जी और अनुराग ठाकुर बैठ के तय कर लें। अगर भाजपा का आंतरिक संघर्ष चलता रहेगा तो ये जो प्लस वन है ये दिखता रहेगा। और जिसको कह रहे हैं ना भावेश जी कि राजनीति में कुछ भी होता है तो कुछ और भी हो सकता है। अगर भाजपा वहां इस अपने डेवलपमेंट को ठीक कर ले, जो भाजपा को भाजपा हराती है, प्रधानमंत्री को अगर प्रत्याशी को फोन करना पड़ जाए तो इससे शर्मनाक कुछ नहीं है। ये ये अच्छी स्थिति नहीं है किसी भी पार्टी के लिए कि आपको एक प्रत्याशी को, और वो भी ऐसा प्रत्याशी जो बहुत पुराना भाजपा ही है, जो कहता है कि हम किसी भी कीमत पर कांग्रेस में नहीं जाएंगे। इसका सीधा सा मतलब हुआ कि आप अपने घर की चीजें ठीक नहीं कर पा रहे हैं, उसको ठीक कीजिए, नतीजे पूरे पहले जैसे हो जाएंगे।
तो क्या कोई सरप्राइज एलिमेंट आप देख रहे हैं? छोटे से में बताइएगा विजय जी कि कोई सरप्राइज एलिमेंट हो सकता है हिमाचल में?
नहीं, हिमाचल मोर और लेस BJP की स्टेट है। जैसे जिक्र किया गया कि जेपी नड्डा साहब वहाँ से आते हैं, अनुराग ठाकुर भी आते हैं, लेकिन वहाँ पार्टी की इनफाइटिंग बहुत है और ये BJP के लिए सही बात है कि BJP को BJP ही हरा सकती है। पहाड़ों में अक्सर कहा जाता है, यदि आप कभी ट्रैवल करेंगे, शिमला जाएंगे, मंडी जाएंगे, तो बहुत जगह साइन बोर्ड लगा रहता है, लिखा होता है आगे खतरनाक मोड़ है। ये पॉलिटिकल पार्टीज के लिए भी होता है। अब उनको ध्यान रखना कि वो आगे खतरनाक मोड़ पे कैसे ड्राइव कर रहे हैं और कम से कम साथ बैठ जाएं भारतीय जनता पार्टी के नेता एक साथ, तो वो चारों सीट भी जीत सकते हैं।
हम्म।
क्योंकि वहाँ पर विधानसभा का चुनाव में जो मार्जिन बताया गया बहुत कम मार्जिन था। यदि पार्टी उस समय भी साथ बैठ जाती तो शायद ये स्थिति वहाँ नहीं होती। और ये शर्मनाक भी है वैसे कि पार्टी के अध्यक्ष जिस स्टेट से आते हो वहाँ पार्टी हार जाए तो उसका जवाब देना भी पार्टी के लिए मुश्किल होता है, लेकिन साथ बैठे नहीं, और साथ बैठना भी तो बहुत मुश्किल काम होता है।
ठीक। <laughs> बिल्कुल, देखिए हिमाचल प्रदेश से आगे निकलकर बात haryana की कर लेते हैं। haryana में 10 सीटें हैं और haryana में फिलहाल किस तरीके से वोट शेयर सामने आ रहा है आपके सामने रखते हैं। BJP की अगर बात करें तो 50 फीसदी वोट शेयर BJP के खाते में जा सकता है। कांग्रेस की बात करें तो 35 फीसदी, जेजेपी की बात करें तो 8 फीसदी और अन्य की बात करें तो 7 फीसदी वोट शेयर जा सकता है। यानी यहां पर भी BJP सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभर सकती है। आधे आधा जो वोट शेयर है वो BJP की तरफ जा सकता है। अब इन 10 सीटों के अगर आप बंटवारे की बात करेंगे, यानी इन 10 सीटों पर कितनी सीटें BJP जीतेगी, कितनी कांग्रेस, तो ये आपके सामने है। 8 सीटें यहां पर BJP जीत सकती है 10 में से। 2 सीटों का यहां पर आप कह सकते हैं कि नुकसान हो रहा है BJP को 2019 से अगर आप कंपैरिजन करेंगे, जिसमें क्लीन स्वीप BJP ने किया था। कांग्रेस की बात करें तो 2 सीटें यहां पर BJP कांग्रेस जो है वो गेन कर रही है, जेजेपी 0 और अन्य के खाते में भी कोई भी गुंजाइश नहीं है कि एक भी सीट जाए। लेकिन फिलहाल haryana की बात करें तो ये 10 सीटें हैं और 10 सीटों में से BJP 8 सीटें जीत सकती है, कांग्रेस के खाते में 2 सीटें जा सकती हैं।
तो आज जितने भी स्टेट्स की हमने बात की उसके जो आंकड़े हैं वो इस वक्त आप मेरे ठीक ऊपर देख सकते हैं, यानी हमारी स्क्रीन पर देख सकते हैं, जिसमें से 417 सीटों के जो रुझान है वो आपके सामने हम रख रहे हैं। 214 सीटें 417 में से एनडीए जीत सकती है, इंडिया के खाते में एक और अदर्स यानी अन्य के खाते में छप्पन सीटें जा सकती हैं। तो 543 में से 417 के आंकड़े अब तक हम आपके सामने रख चुके हैं। 214 एनडीए, इंडिया चार सौ, एक सौ सैंतालीस और अदर्स के खाते में छप्पन सीटें जा सकती हैं। बात हम haryana की कर रहे थे तो विजय जी, haryana की जो आंकड़े आए जिसमें दो सीटों का नुकसान भारतीय जनता पार्टी को हो रहा है, क्या कहता है आपका आंकलन, किस पार्टी के लिहाज से मुफीद ये जो नतीजे हैं वो आ रहे हैं?
कांग्रेस वहाँ पर मजबूत पार्टी एक ज़माने तक रही है। haryana की जो बेसिक पार्टी है वो कांग्रेस रही थी, लेकिन कांग्रेस लगातार वहाँ पर कम होती रही। अभी पिछले दिनों जब से हुड्डा साहब और और सब लोग मिलकर कुछ कुछ काम कर रहे हैं, पार्टी की सेंट्रल लीडरशिप ने भी बहुत काम वहाँ पर किया है कांग्रेस के लिए, उसका फ़ायदा कांग्रेस को होता दिख रहा है। लेकिन वोट परसेंटेज अब भी 50 परसेंट से ज़्यादा भारतीय जनता पार्टी के पास है। और जो जेजेपी है वो मुझे नहीं पता कि आज भावेश जी ने उनको उनके साथ माना है कि नहीं माना, या उन्हें भी नहीं पता कि वो उनके साथ हैं कि नहीं है।
फिलहाल
तो यदि जेजेपी उनके साथ आती है तो अट्ठावन परसेंट वोट हो जाता है और तब वो शायद वो नुकसान नहीं हो एनडीए को, लेकिन आज वो नहीं है तो 50 परसेंट पर। लेकिन कांग्रेस ने वहाँ पर थोड़ा सा अपना रीगेन उस तरह से किया। मैं तो आपके फिगर पर देख रहा हूँ, आज आपका प्रोग्राम खत्म हो रहा है और अब भी आपके हिसाब से दिल्ली दूर लगती है।
<laughs> दो बड़े स्टेट्स अभी बाकी हैं, उत्तर प्रदेश और बिहार, ये अभी बाकी हैं। ठीक है भावेश, haryana में क्या आंकलन है आपका?
देखिए haryana को haryana को लेके आप देखिए BJP की Politics वहाँ पे है। BJP की Politics जाट प्लस मुस्लिम छोड़ के बाकी सभी जातियों में उन्होंने अपना एक स्थान बनाया है। मैं जब भी haryana का डिस्कस करता हूँ तो कहता हूँ कि हालांकि दिल्ली की गलियों में ये इसका बहुत क्रिटिसिज्म होता है, पर मैं कहता हूँ Manohar Lal Khattar BJP के सबसे बेस्ट परफॉर्मिंग सीएम है। वहाँ पे उन्होंने BJP के BJP को काफ़ी स्ट्रॉन्ग किया। लोग नहीं मानते, लेकिन मैं कहता हूँ BJP को उन्होंने काफ़ी स्ट्रॉन्ग किया है। जाट को छोड़ के और मुस्लिम को छोड़ के उन्होंने सभी लोगों को इकट्ठा किया और पार्टी से जोड़े रखा है। दो हज़ार सोलह, दो हज़ार उन, दो हज़ार उन्नीस में जो चुनाव हुआ था उसकी एक अलग चीज़ें थी कि जब वहाँ पे जाट नाराज़ थे तो उनका, हालांकि कांग्रेस वहाँ पे आ सकती थी यदि जेजेपी यदि अलग चुनाव नहीं लड़ती, जेजेपी यदि आईएनएलडी से अलग नहीं होती तो कांग्रेस वहाँ पे आ सकती थी, उसके बहुत अलग अलग रीज़न थे। लेकिन फिलहाल जो कह रहे हैं कि जेजेपी उनके साथ है नहीं, मैं मानता हूँ कि यदि जेजेपी और BJP के अलायंस होता है तो शायद कांग्रेस एक दो सीट और निकाले, क्योंकि अभी जो जाटों का डिवीज़न दिख रहा है वो शायद ना हो और BJP के लिए एक दो सीट, एक सीट कम से कम और नुकसान हो सकता है BJP.
संजय जी, Manohar Lal Khattar क्या BJP के लिए मुफीद हैं या नुकसान कर रहे हैं?
आ, इस वक्त हम सर्वे के आंकड़ों पर चर्चा कर रहे हैं और सर्वे के आंकड़े ये बता रहे हैं कि BJP का वोट बढ़ता हुआ दिख रहा है। आ, haryana उस तरह के स्टेट में नहीं है जिसको हम सीधा सीधा बाइपोलर कहें। यहाँ लगभग एक ट्रायंगुलर कंटेस्ट की संभावना दिखाई पड़ती है या ऐसा होता रहा है। अगर ऐसी स्थिति में BJP 50 प्रतिशत वोट लेकर आती हुई दिख रही है कम से कम आज के आकलन से, तो मैं तो ये कहूंगा कि Manohar Lal Khattar ने BJP के पक्ष में काम किया या BJP के लिए एसेट है। अगर वो नहीं स्थिति होती तो BJP का वोट हमें बढ़ता हुआ कैसे दिखाई पड़ता?
ठीक है, तो BJP का
BJP ने ना नया एक्सपेरिमेंट किया था Manohar Lal Khattar को लाकर, जब पहली बार उनको मुख्यमंत्री बनाया गया था, क्योंकि उसे जाट डोमिनेट स्टेट माना जाता है और वहाँ पे गैर जाट मुख्यमंत्री बनाना एक बड़ा राजनीतिक खतरा था जो मोल लिया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। आ, लेकिन उनका एक पुराना रिश्ता रहा, मैं जोड़ के बता दूं कि जब नरेंद्र मोदी भारतीय जनता पार्टी के प्रभाव प्रभारी इंचार्ज हुआ इंचार्ज हुआ करते थे, प्रभारी जनरल सेक्रेटरी होते थे haryana के, तब Manohar Lal Khattar वहाँ पर संघ के प्रमुख हुआ करते थे, स्टेट हेड हुआ करते थे, संगठन महामंत्री हुआ करते थे।
संगठन महामंत्री।
तो तब से उनका रिश्ता है वहाँ पर।
इसमें एक
इसमें एक चीज़ और मैं जो जो 2014 के बाद जो BJP की या प्राइम मिनिस्टर मोदी की एक कोशिश की, जहाँ पे भी एक अलग लीडरशिप देने की, जिसमें उन्होंने झारखंड में कोशिश किया गैर आदिवासी लीडरशिप देने की कोशिश की, महाराष्ट्र में महाराष्ट्र में उन्होंने गैर मराठा लीडरशिप देने की कोशिश की।
महाराष्ट्र में भी की।
इन सभी जगह में आप देखेंगे कि haryana एक इकलौता स्टेट है जहाँ पे उनका एक प्रयोग लगभग सफल रहा है।
ठीक, छोटा सा ऐड कर दीजिए हर्षवर्धन जी, फिर जनता के सवाल।
नहीं नहीं, बिल्कुल सफल रहा है, लेकिन haryana में भारतीय जनता पार्टी बड़े द्वंद्व में है। जब आप किसी राज्य की सारी की सारी सीटें जीत जाएं और विधानसभा में आपको सरकार बनाने के लिए एक पार्टी का सहयोग लेना पड़े, भारतीय जनता पार्टी ने 2019 में अट्ठावन प्रतिशत से अधिक वोट हासिल किए थे, आज 50 प्रतिशत पर खड़ी है और जेजेपी के साथ वो समझौता करेगी तो नुकसान, उसको सीट देना पड़ेगा।
हम्म,
सीट देना वो
10 की 10 कैसे लेकर आएगी, या इस सर्वे के लिहाज से देखें तो वो नुकसान कैसे कम करेगी, ये बड़ी चुनौती है। इससे मैं भी सहमत हूं कि Manohar Lal Khattar एक अच्छे मुख्यमंत्री साबित हुए हैं, बावजूद इसके कि वहां की जो डोमिनेटिंग कास्ट है, इसके अलावा और जो दूसरे फैक्टर हैं, वो लगातार उनकी राजनीति को परेशान करते हैं।
बिल्कुल, आप कुछ सवाल जनता के ले लेते हैं। सवाल
मेरा मेरा क्वेश्चन भावेश सर से है कि अब हम देख दो टू थाउजेंड दो हज़ार चौबीस के इलेक्शन आ रहा है और अब हम देख रहे हैं कि ईडी बहुत ज़्यादा एक्टिव है, तो कहीं ना कहीं जनता के सवाल में ये आ जाता है मन में कि ईडी अभी एक्टिव है या पहले ही थी।
चुनाव को देखते हुए
मुझे लगता है इन सवालों का जवाब देने के लिए विजय सर बहुत कॉम्पिटेंट हैं और देंगे।
विजय जी जवाब दे दीजिए।
नहीं, इसका मतलब आप भी ये सोच रहे हैं विपक्षी पार्टियों की तरह से कि ईडी का एक पॉलिटिकल कनेक्शन है।
दीजिए सर।
इसका मतलब ये हुआ ईडी एक इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है। ये ठीक बात है कि जितनी एजेंसी ने, ईडी ने जितनी जांच की है उसमें से ज़्यादातर वो लोग हैं जो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ पार्टियों में रहे हैं।
तो उस वजह से ऐसा लगता है कि ये हो रहा है, लेकिन ईडी हो, सीबीआई हो, किसी से भी कोई इलेक्शन नहीं जीता जा सकता। सबसे बड़ी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी और ऑब्जर्विंग जो एजेंसी है ना, वो इलेक्टोरेट है और वो तय करता है कि आप किस तरह से काम कर रहे हैं।
संभव ही नहीं।
हम्म बिल्कुल, देखिए और सवाल पीछे दे दीजिए जरा।
मेरा सवाल हर्षवर्धन सर से है कि सर अगर देखा जाए कांग्रेस पार्टी है जो, वो काफ़ी पुरानी पार्टी है, मतलब जब से हमारा देश आज़ाद हुआ है वो तब से मतलब कार्यरत है,
नहीं, उससे भी बहुत पहले।
उससे भी पहले से है
उससे भी पहले मतलब हाँ कि मतलब फिर वो इतने टाइम तक केंद्र की सरकार भी रही है वो काफ़ी टाइम तक, पर उसके क्या रीजंस हैं कि वो इतनी डिक्लाइन हो गया कि BJP पार्टी के अपोनेंट मतलब इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं देखी जा सकती।
लाइव।
देखिए, वैसे तो ये सवाल ऐसा है कि जिस पे बड़ी लंबी चर्चा हो सकती है, लेकिन एक लाइन की बात, समय के साथ चल नहीं पाए। उनको लगता था कि वो सत्ता में रहने वाली पार्टी है, बाकी सब पार्टियां विपक्ष के लिए बनी है। ये भ्रम उनका जनता तोड़ रही है, राजशाही नहीं है ना।
हम्म सवाल।
मेरा भी कुछ इनसे मिलता जुलता सवाल है कि अभी हमने जैसे बात करी गुजरात की, उत्तराखंड की और गोवा की, यहाँ भाजपा बहुत अच्छे स्तर से काम कर रही है और अच्छी पकड़ बना रखी है। क्या यहाँ कांग्रेस ने अपना गिव अप कर दिया है बिल्कुल, कि जो अब कुछ नहीं आ पाती, सीटें भी इनकी ज़ीरो आती है?
हम्म
नहीं नहीं, इन राज्यों में गिव अप नहीं किया है। राज्यों में कांग्रेस लड़ाई लड़ रही है और ज्यादातर राज्यों में कट टू कट लड़ाई है, दोनों आमने सामने है और दोनों की लगभग लगभग बराबर है।
वो बाइपोलर स्टेट्स है, बाइपोलर स्टेट्स।
चूंकि दो ही पार्टियां होंगी तो एक तरफ थोड़ा सा बढ़ा तो एकदम से सीटें गायब हो जाती हैं।
हम्म बिल्कुल, तो देखिए आज हमने चर्चा की, हमने महाराष्ट्र की बात की, हमने उत्तराखंड की बात की, हमने बात की गुजरात की, हमने बात की haryana, हिमाचल प्रदेश, दिल्ली और पंजाब के आंकड़े क्या कहते हैं ये भी हमने आपको बताया और इसका सटीक आंकलन आप तक पहुंचाने की हमने कोशिश की। इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया रोहन जी आपका, संजय जी आपका, भावेश जी आपका, विजय जी आपका और हर्षवर्धन जी आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और चर्चा करने के लिए, सटीक आंकलन हमारे दर्शकों तक पहुंचाने के लिए। तो आज 417 सीटों के आंकड़े आपके सामने आ चुके हैं। 417 सीटों के आंकड़े बता रहे हैं कि 214 सीटें भारतीय जनता पार्टी यानी एनडीए जो गठबंधन है उसके साथ जा सकती हैं। इंडिया गठबंधन की बात करें तो एक सीटें इंडिया गठबंधन के साथ जा सकती हैं और छप्पन सीटें अदर्स के खाते में भी जा सकती हैं। 543 में से 417 सीटों के ये जो रुझान है वो हम आपके सामने रख रहे हैं। लेकिन इसके अलावा अभी उत्तर प्रदेश और बिहार के आंकड़े आना बाकी हैं। क्या उत्तर प्रदेश ही मोदी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाएगा? क्या जाति का हिसाब बिगाड़ देगा बिहार का गुणा गणित? लोकसभा की 543 सीटों का कंप्लीट Opinion Poll, देश की आवाज पार्ट थ्री कल शाम चार बजे से।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।